Medical education के क्षेत्र में केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला किया है। News18 के जनक दवे की खबर है कि आल इंडिया कोटे के तहत Undergraduate, Postgraduate, Medical और डेंटल शिक्षा में OBC वर्ग के छात्रों को 27% और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के बच्चों को, छात्रों को 10% आरक्षण दिया जाएगा। केंद्र सरकार के इस फैसले में 5550 छात्रों को फायदा होगा। ये स्कीम 2021-22 के सत्र से शुरू होगी। और इसी के साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया है, हमारी सरकार ने वर्तमान शैक्षणिक वर्ष 2021-22 से Undergraduate और Postgraduate Medical dental course के लिए ऑल इंडिया कोटा स्कीम में OBC के लिए 27% आरक्षण और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10% आरक्षण देने का ऐतिहासिक फैसला किया है। तो इस ऐतिहासिक फैसले का जिक्र खुद प्रधानमंत्री के जरिए सामने आया है और ये बेहद महत्वपूर्ण है उन लोगों के लिए जो वाकई में किन्हीं वजहों से, आर्थिक तंगियों की वजह से अपनी शिक्षा को पूरा नहीं कर पाते या आगे नहीं ले जा पाते हैं। सरकार ने क्या कहा है, उसमें उनकी नीयत किस तरह से साफ दिख रही है कि नए राष्ट्र निर्माण के लिए कैसे नई शिक्षा नीति कारगर साबित होने वाली है। मेरे साथ मेरे सहयोगी अमिताभ सिन्हा जुड़ गए हैं। अभिना, अमिताभ, वर्तमान शैक्षणिक वर्ष 2021-22 से जो Undergraduate और Postgraduate Medical dental course के ऑल इंडिया कोटा स्कीम में OBC के 27% आरक्षण और साथ ही आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग है उसमें 10% जो आरक्षण होगा, इससे कैसे ये बच्चे मुख्य धारा में और बेहतर तरीके से जुड़ पाएंगे?
देखिए, मेडिकल शिक्षा ही ऐसी थी जिसमें अभी पूरी तरह से इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया था। जिन जो भी सरकारी कॉलेजेस हैं, जिन राज्यों में सरकारी कॉलेज है, वहाँ इस कोटे का अभी पूरी तरह से सिस्टम भी शुरू नहीं हुआ था। इसलिए प्रधानमंत्री ने तीन दिनों पहले देर शाम एक बैठक की थी जिसमें धर्मेंद्र प्रधान शिक्षा मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री और मनसुख मांडविया और तमाम विभाग जो इससे जुड़े हुए हैं उनके सचिवों ने बैठक की थी। और उसके बाद ये फैसला लिया गया था कि राज्यों से डेटा मंगवाएं कि कौन से राज्य ने इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया ठीक से। और आज प्रधानमंत्री ने इसका ऐलान कर दिया है और इसकी उम्मीद की जा रही है कि जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए जो है और OBC के आरक्षण को मिलाकर कम से कम पचपन सौ छात्रों का फायदा हर साल होगा, जिनको देश भर की मेडिकल सीटें मिलेंगी, चाहे वो Undergraduate हो चाहे Postgraduate कोर्सेज हो। ये उनको आगे लाने की एक बहुत बड़ी मुहिम है प्रधानमंत्री मोदी सरकार की।
ठीक है।